स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से मेरी एक और नई वीडियो में। भाई आज यहाँ पे हम रिव्यू करने वाले हैं दो हज़ार चौबीस की भाई Kia Carens का, जो हमारे सामने गाड़ी खड़ी है ये इसका ऑप्शनल वर्जन है। भाई ऑप्शनल वर्जन एक और चीज एड ऑन करी है किया ने अपनी गाड़ी में, यानी उसके जो भी वेरिएंट्स आते थे उनमें इन्होंने एक ऑप्शनल वर्जन एड ऑन कर दिया जिसमें आपको नॉर्मल वर्जन से थोड़े फीचर्स ज्यादा देखने के लिए मिल जाते हैं। तो आज यहाँ पे हम बात करेंगे भाई Kia Carens Prestige optional version के बारे में जो हमारे सामने खड़ा है। जानेंगे इस गाड़ी में आपको क्या फीचर्स एक्स्ट्रा मिल जाते हैं प्रेस्टीज से, प्राइस रेंज यहाँ पे आपको क्या देखने के लिए मिलती है और क्या क्या चीजें यहाँ पे आपको एड ऑन हो जाती हैं। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है, वीडियो को एंड तक का जरूर देखिएगा और अगर हाँ वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे कि आपको ऐसे बेहतरीन अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों यहाँ पे जो Kia Carens गाड़ी है भाई ये मोस्टली आपका एम you we vehicle में काउंट की जाती है, यानी मल्टी यूटिलिटी व्हीकल, यानी इसमें आप पूरी फैमिली को कैरी कर सकते हैं। यानी अगर जिसकी बड़ी फैमिली है वो ये गाड़ी जरूर प्रेफर करते हैं। जैसे आप मारुति में देखेंगे तो इसमें अर्टिगा आपको देखने के लिए मिल जाएगी, एक्सएल सिक्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। महिंद्रा में पहले मराजो आती थी लेकिन अब वहाँ पे सारी जो व्हीकल्स हैं वो आपको एस यू वी में ही देखने के लिए मिलता है, एम यू वी कोई भी पार्ट नहीं है। अब टोयोटा की बात करेंगे तो वहाँ पे आपको इनोवा वगैरह देखने के लिए मिल जाती है। तो भाई ये गाड़ी क्यों बेहतर है, किस लिए ये गाड़ी आपको लेनी चाहिए, बात करेंगे उसके बारे में भी। भाई सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी की प्राइस रेंज, वो कितनी आपको यहाँ पे पड़ती है। तो भाई ये आपको प्रेस्टीज ऑप्शनल वेरिएंट जो हमारे सामने खड़ा है बारह लाख ग्यारह हजार नौ सौ रुपए का एक्स शोरूम है। ऑन रोड आते आते चौदह लाख तेरह हजार रुपए की ऑन रोड पड़ती है। नॉर्मल प्रेस्टीज से ये केवल आपका पंद्रह से सोलह हजार रुपए महंगी देखने के लिए मिलती है, लेकिन पंद्रह से सोलह हजार में यहाँ पे आपको फीचर्स काफी अच्छे खासे देखने के लिए मिल जाते हैं। फ्रंट में खड़े बात करेंगे तो सबसे पहले चौड़ाई की अठारह सौ एम एम की देखने के लिए मिलती है और फ्रंट में वैसे कोई चेंजेस आपको देखने के लिए नहीं मिलता है, वही सेम पैटर्न आपको देखने के लिए मिलेगा जो आपको प्रेस्टीज में देखने के लिए मिलता है। बट यहाँ पे आपको इसमें डे टाइम रनिंग लाइट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। हेडलैम्प्स में बात करेंगे तो यह आपको हेलोजन रिफ्लेक्टर में देखने के लिए मिलते हैं, लो बीम हाई बीम आपको इसी में देखने के लिए मिल जाएगा और हेलोजन में ही इंडिकेटर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। बट प्रेस्टीज वाले में आपको यहाँ पे डे टाइम रनिंग लाइट का ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलता है। और ये वाला पैटर्न आप देखेंगे तो पूरा ग्लॉसी ब्लैक का आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा और इसमें आपको सिल्वर कलर का इंसर्ट भी देखने के लिए मिलता है। फ्रंट में आपको चार पार्किंग सेंसर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। ग्रिल पोर्शन की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे दी गई है और यहाँ पे आउटर से भी इसमें आपको सिल्वर कलर का इंसर्ट देखने के लिए मिलता है। किया के लोगो की बात करेंगे तो वो आपको यहाँ पे हुड में देखने के लिए मिल जाता है साटन फिनिशिंग में। और जो यहाँ पे आपको हेडलैम्प्स देखने के लिए मिलते हैं भाई ये आपके ऑटो में देखने के लिए मिलेंगे और फॉलो मी हेडलैम्प्स यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। साइड पोर्शन से चलते हैं तो भाई गाड़ी का लुक कुछ यूं निखर के आता है। भाई गाड़ी की हाइट आपको काफी अच्छी खासी मिल जाती है, सत्रह सौ आठ एम एम की ओवरऑल हाइट देखने के लिए मिलती है, जिस वजह से आपकी गाड़ी में हेडरूम स्पेस की कमी बिल्कुल भी नहीं रहती है। लंबाई की बात करेंगे तो पैंतीस सौ चालीस एम एम की लंबाई यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है। ए प्लस यहाँ पे आपको पूरा ग्लॉसी ब्लैक में देखने के लिए मिल जाते हैं और जो बी प्लस यहाँ पे आते हैं वो आपको पूरा ब्लैक आउट में देखने के लिए मिलेंगे। ऊपर से इसमें आपको रूफ रेल एड ऑन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है और रियर पैसेंजर्स के लिए यहाँ पे आपको एक क्वार्टर ग्लास भी देखने के लिए मिलता है। फ्यूल टैंक की बात करेंगे तो पैंतालीस लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिलेगी। पेट्रोल में ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। वैसे इसमें आपको डीजल और पेट्रोल दोनों ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। ये हमारे सामने पेट्रोल वाला वर्जन खड़ा है। डीजल वाला वर्जन यहाँ पे आपको इस प्राइस रेंज से दो लाख रुपए से ऊपर का देखने के लिए मिलता है, यानी अगर ये चौदह लाख तेरह हजार का है तो वो आपको सोलह लाख तीस हजार रुपए के आसपास ऑन रोड पड़ता है। अब साइड में खड़े हैं और व्हील बेस की बात ना हो तो ऐसे कैसे हो सकता है भाई, लंबी गाड़ी है तो व्हील बेस की तो बात करनी पड़ेगी। सत्ताईस सौ अस्सी एम एम का व्हील बेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करेंगे तो भाई एक सौ पचानवे एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे गाड़ी आपको प्रोवाइड कराती है। टायर्स की बात करेंगे तो स्टील व्हील रिम यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं गाड़ी में, जिसमें व्हील कवर भी आपको देखने के लिए मिलेंगे। जेके के टायर हैं और टायर प्रोफाइल की अगर बात करेंगे one ninety five sixty five R fifteen का टायर प्रोफाइल यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर टायर्स में अगर बात करेंगे तो भाई यहाँ पे भी आपको डिस्क ब्रेक ही देखने के लिए मिलते हैं, यानी चार के चार टायरों में डिस्क ब्रेक यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। ओ आर वी एम में बात करेंगे तो एल ई डी टर्न इंडिकेटर्स आपको ओ आर वी एम में देखने के लिए मिल जाते हैं। व्हाइट और ब्लैक का कॉम्बिनेशन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। और अगर रियर से चलते हैं तो भाई रियर से गाड़ी का लुक कुछ यूं निखर के आता है भाई, लेकिन आपको इस गाड़ी में पूरा हेलोजन का ही सेटअप देखने के लिए मिलता है, एल ई डी कुछ भी नहीं मिलता है। ये देखने में ऐसा लगता है कि भाई ये एल ई डी है, ये भी आपको यहाँ पे हेलोजन में देखने के लिए मिल जाती है ब्रेक लाइट, हेलोजन में इंडिकेटर मिल जाएगा, हेलोजन में रिवर्स लैंप आपको देखने के लिए मिलता है। और ये जो सेंटर में लाइट आप देख रहे हैं भाई, ये इस वेरिएंट में आपको कनेक्टेड देखने के लिए नहीं मिलती है, केवल रिफ्लेक्टर का वर्क यहाँ पे करती है। जो लाइट्स हैं वो केवल आपको यहीं तक का देखने के लिए मिलेंगी। फिर सेंटर में आपको किया की बैजिंग साटन फिनिशिंग में देखने के लिए मिलती है, कैरेंस की बैजिंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी और पीछे से आपको रिफ्लेक्टर्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे। और यहाँ पे चेकआउट करेंगे बम्पर में आपको ग्लॉसी का भी वर्क देखने के लिए मिलता है और सिल्वर कलर का इंसर्ट भी आपको देखने के लिए मिलेगा। चार पॉइंट्स में पार्किंग सेंसर्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको रिवर्स कैमरा पॉइंट देखने के लिए मिल जाता है। ओपन करते हैं बूट को तो सॉफ्ट ओपनिंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। स्पेस भाई देखिए, सिक्स सीटर होने के साथ साथ आपको यहाँ पे स्पेस भी मिल जाता है भाई, बूट स्पेस दो सौ सोलह लीटर का काफी अच्छा खासा बूट स्पेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है। मतलब सिक्स सीटर में मतलब मोस्टली आपको बूट स्पेस मिलता ही नहीं है। और ये सीट्स को आप रिक्लाइन भी कर सकते हैं, ये देखिए इस तरीके से, और आप जहाँ पे एडजस्ट करना चाहते हैं वहां पे आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको हैंगिंग के लिए ऑप्शन मिल जाएगा, बूट लैम्प भी मिल जाता है। और इसके अंदर क्या मिलता है भाई, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से एसेसरीज रखने के लिए स्पेस मिल जाता है और भी एसेसरीज काफी कैरी कर सकते हैं आप यहाँ पे भाई, छोटा मोटा स्टफ। फिर यहाँ पे आपको यहाँ पे भी हैंगिंग का ऑप्शन है। स्टपनी की बात करेंगे तो वो आपको यहाँ नीचे देखने के लिए मिलती है कुछ इस तरीके से। बाकी बूट में इतना ही, बूट को करते हैं बंद। और ये कोई भी वाइपर वॉशर डिफॉगर नहीं मिलता, लेकिन आपको हाई माउंट स्टॉप लाइट मिल जाएगी, स्पॉइलर मिल जाता है, शार्क फिन एंटीना बॉडी कलर आपको देखने के लिए मिलता है। साइड से आपको यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको ग्लॉसी वाला पैटर्न देखने के लिए मिलता है, हल्का सा एजिंग वाला, जो गाड़ी के लुक्स को थोड़ा सा इनहेंस ही करता है। ड्राइवर साइड आते हैं तो भाई यहाँ पे आपको एक चीज मिल जाती है कि इसमें आपको स्मार्ट की एंट्री मिल जाती है, यानी ये अपडेट भी आपको मिल जाएगा। नॉर्मल प्रेस्टीज में आपको स्मार्ट की एंट्री नहीं मिलेगी और प्रेस्टीज ऑप्शनल में आपको ये चीज देखने के लिए मिलती है। बाकी अगर स्मार्ट की एंट्री है तो भाई यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन भी देखने के लिए मिल जाएगा।
डोर पैनल कुछ इस तरीके से आपको मिलता है, डुअल टोन में मिलेगा, बीज और ब्लैक का कॉम्बिनेशन है, सिल्वर कलर का इंसर्ट भी मिलेगा। बाकी यहाँ पे आपको चार के चार पावर विंडो के स्विच मिल जाएंगे, सेंटर लॉकिंग के button, O R V M electrically adjustable मिलता है, फोल्डेबल नहीं मिलेगा। ये वाला पोर्शन पूरा हार्ड प्लास्टिक में आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आपको एक स्पेस मिल जाएगा जिसमें आप फोन वगैरह कैरी कर सकते हैं। भाई तीन तीन बॉटल होल्डर स्पेस मिल जाएंगे, अम्ब्रेला पॉकेट भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। भाई बोतल है क्या कितनी, तीन तीन छह, पीछे कितनी मिलती है चलो बाद में देखेंगे। और फिर भाई इंटीरियर, ये देखिए फ्रंट का इंटीरियर कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है पूरा। और जो सीट्स मिलती हैं वो भाई आपको फैब्रिक में यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी, लेकिन साइड से आपको यहाँ पे लेदर अपहोल्स्ट्री देखने के लिए मिलती है। हेडरेस्ट भी जैसा आपको देखेंगे तो ये लेदर अपहोल्स्ट्री में है और बीच वाला पैटर्न पूरा फैब्रिक में। और सिक्स एयरबैग यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड फीचर देखने के लिए मिलते हैं। और फिर यहाँ पे देखेंगे तो सीट हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन आपको हाइड्रोलिक में मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आप फ्यूल टैंक का लिड ओपन कर सकते हैं, गाड़ी का हुड ओपन आप यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको देखिए आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन है, ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन है और यहाँ पे हेडलैम्प लेवलर भी मिलेगा। एसी वेंट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और एक यहाँ पे आपको चोर पॉकेट मिलती है भाई, ये देखिए, जिसमें आपको चीज छुपा सकते हैं। क्या छुपाना है वो आप देख लीजिए। बाकी चलते हैं गाड़ी के अंदर बैठ के देखते हैं कैसा फील होता है। आइए दरवाजा करते हैं बंद। तो ये देखिए गाड़ी के अंदर मैं आ चुका हूँ दोस्तों, क्या बात है नज़ारा। मतलब गाड़ी के अंदर बैठ के तो ऐसा लगता है कि भाई एक छोटी गाड़ी के अंदर मैं बैठा हूँ। मतलब डिजाइन एक इस तरीके से किया गया, ऐसा नहीं लगता कि आप किसी बड़ी एम यू वी व्हीकल में बैठे हुए हैं। बहुत ही सोफिस्टिकेटेड डिजाइन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। सेंटर कंसोल की अगर बात करेंगे तो भाई ये देखिए यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम भी मिल जाता है टच में, जो आपको एट इंच में देखने के लिए मिलेगा, जिसमें आपको Android Auto, Apple CarPlay देखने के लिए मिलता है। इसे ऑन करते हैं, ये यहाँ से, ये देखिए क्या बात है भाई, पूरा डिजिटल क्लस्टर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है भाई, ये देखिए। और लो फ्यूल की वार्निंग है और यहाँ से आप इसे चेंज कर सकते हैं। ये देखिए driver assistant, drive to display, मतलब टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है भाई इस वेरिएंट में। यानी इसमें क्या इस बेस वेरिएंट से ही आपको देखने के लिए मिलता है। राउंड में स्टीयरिंग व्हील आपको देखने के लिए मिलेगा, सिल्वर कलर का इंसर्ट मिल जाता है। म्यूजिक के कंट्रोल्स आपको लेफ्ट हैंड साइड में मिलते हैं, राइट हैंड साइड में आपको क्लस्टर के कंट्रोल्स मिलते हैं। वॉइस कमांड का भी ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाएंगे, राइट हैंड साइड में आपको हेडलैम्प और इंडिकेटर के कंट्रोल्स मिलते हैं, जो आपको ऑटो और फॉलो मी में देखने के लिए मिलेंगे। बाकी स्टीयरिंग व्हील की अगर बात करेंगे तो टिल्ट तो आपको मिलता ही है, लेकिन टेलीस्कोपिक यहाँ पे आपको नहीं मिलता है। फिर से अगर हम यहीं आएंगे तो भाई एसी वेंट्स इनके ऐसे दिए गए ना जैसे पता ही नहीं चलता कि भाई एसी वेंट्स हैं कहाँ पे। मतलब डिजाइन ही कुछ इस तरीके से कर रखा है, काफी अच्छा डिजाइन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। एक स्पेसशिप जैसा वाला फील यहाँ पे आपको अंदर से आता है, जो आपको एसी वेंट्स दिखते नहीं है। फिर यहाँ नीचे देखेंगे तो भाई ऑटो क्लाइमेटिक कंट्रोल एसी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। भाई ये चीज है कि भाई आप जब ऑप्शनल वर्जन लेते हैं तो ऑटो एसी है, पुश स्टार्ट बटन है, डे टाइम रनिंग लाइट है, मतलब सोलह हजार रुपए में ये सारी चीजें आपको अपडेट हो जा रही है भाई। तो ये काफी ठीक है, गुड चॉइस है। अगर आप जो प्रेस्टीज ले रहे हैं तो आप यहाँ पे प्रेस्टीज ऑप्शनल में जरूर जा सकते हैं। फिर यहाँ पे देखेंगे तो भाई देखिए ये आपको पार्किंग सेंसर का बटन मिल जाएगा, टाइप ए का पोर्ट है, टाइप सी का पोर्ट है, ट्वेल्व वोल्ट का अडेप्टर सॉकेट भी यहाँ पे मिलेगा, हिल डिसेंट कंट्रोल का बटन भी मिल जाता है भाई। ये एक पहली इकलौती गाड़ी है जिसमें आपको हिल डिसेंट कंट्रोल भी दिया गया है, मतलब एम यू वी व्हीकल में जो इसके सेगमेंट में आती है जैसे अर्टिगा और एक्सएल सिक्स ही है आज की तारीख में, तो उसमें आपको हिल डिसेंट कंट्रोल नहीं मिलेगा। और फिर यहाँ पे आपको गियर नॉब देखने के लिए मिल जाता है, सिक्स स्पीड ट्रांसमिशन में आपको देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे देखेंगे तो पूरा ग्लॉसी का वर्क यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है, टू कप होल्डर ऑप्शन आ जाएगा।
आर्म रेस्ट आपका स्लाइडेबल में नहीं है, फिक्स्ड है। और इसके अंदर स्टोरेज भी छोटी सी नहीं भाई बड़ी सी मिलती है, जिसको आप यहाँ से ऐसे हटा सकते हैं। ये ट्रे आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। बाकी इसे बंद करते हैं और फिर यहाँ पे देखेंगे तो ये देखिए भाई ग्लोब बॉक्स आपको डिसेंट सा स्पेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। एक और चीज यहाँ पे मिलती है भाई, ये देखिए भाई ये एसी वेंट के ठीक ऊपर ही आपको कप होल्डर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। क्या बात है, बहुत सही है भाई। और फिर यहाँ पे देखेंगे तो manually adjustable I R M मिलेगा, सनग्लास होल्डर, माइक की प्लेसिंग, रीडिंग लैंप्स आपको हेलोजन में देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको टिकट होल्डर और यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। कंफर्ट की बात करते हैं, वो कैसा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। तो भाई ये देखिए कंफर्ट की अगर मैं बात करूं तो हेडरूम स्पेस अच्छा खासा जबरदस्त आपको मिल जाता है और सीट्स की कुशनिंग भी अच्छी खासी मिलती है, सीट्स की चौड़ाई भी आपको अच्छी खासी मिलती है, जिस वजह से आप सीट में काफी अच्छे तरीके से बैठ जाते हैं। बाकी जब गाड़ी में बैठते हैं तो आपकी विजिबिलिटी साफ बनती है हुड की, मतलब आपको गाड़ी का हुड बहुत क्लियर नजर आता है, जिस वजह से आपकी कॉर्निंग्स काफी अच्छी खासी हो जाती है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करूंगा तो वो भी काफी अच्छा खासा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। मतलब सिक्स सीटर में भाई काफी अच्छा खासा ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और ये जो गाड़ी है ये आपको सिक्स सीटर के साथ साथ सेवन सीटर ऑप्शन में भी देखने के लिए मिलती है। ये तीन चार चीजें यहाँ पे प्रेस्टीज ऑप्शनल में आपको देखने के लिए मिलेंगी। अब प्राइस रेंज आपकी यही रहेगी जो मैंने आपको बताया, चाहे आप सिक्स सीटर लें चाहे आप सेवन सीटर लें। तो चलिए अब चलते हैं मिडिल सीट्स में, वहां देख लेते हैं वहां क्या क्या चीजें आपको देखने के लिए मिलती हैं। क्या बात है भाई, ये दरवाजा कुछ इस तरीके से खुलेगा आपका यहाँ पे। और ये वही जैसा फ्रंट में हमने देखा था भाई, डुअल कॉम्बिनेशन में आपको मिल जा रहा है। यहाँ पे आपको सनशेड कर्टन्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं, वही पैटर्न सिल्वर कलर वाला मिल जाएगा। पावर विंडो का स्विच है, यहाँ पे आपको प्लेस मिल जाएगा, फोन कैरी कर सकते हैं। बॉटल होल्डर स्पेस दो दो मिलते हैं भाई, पीछे दो हैं आगे तीन है, तीन तीन छह दो आठ दो दस। अरे भैया दस दस लोग तो बैठ भी नहीं रहे हैं और दस बॉटल होल्डर स्पेस दे दिया गाड़ी के अंदर। स्पीकर्स की प्लेसिंग यहाँ पे आपको मिल जाएगी। बाकी भाई ये देखिए मिडिल रो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। चलिए बैठ के देखते हैं अब गाड़ी के अंदर। क्या बात है भाई, ओ my God यार, इसमें मतलब थाई सपोर्ट तो काफी अच्छा खासा मिल रहा है और ये उठा उठा मिल रहा है यार। मतलब बैठने में कुशनिंग भी आप देखें ना कितनी सॉफ्ट आपको मिल रही है, काफी अच्छी खासी मिल रही है। और मैगजीन पॉकेट मिल जाएगी ड्राइवर और को ड्राइवर सीट के पीछे। यहाँ पे अपर पॉकेट भी मिलती है को ड्राइवर सीट के पीछे। ए सी की कंट्रोल यूनिट आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाती है, जिसे आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हैं। हवा हवा यहाँ से आपको देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे आपको रीडिंग लैम्प का ऑप्शन मिल जाएगा, कोट हैंगर का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ आर्मरेस्ट है, यहाँ ये देखिए भाई, यहाँ भी आपको आर्मरेस्ट देखने के लिए मिल जाता है। क्या सही है भाई, आर्मरेस्ट भी आपको अच्छा खासा यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। सिक्स सीटर ऑप्शन में ये तो चीज है भाई यहाँ पे आपको। और ये सीट्स जो हैं आप इन्हें स्लाइड भी कर सकते हैं, ये देखिए अपने अकॉर्डिंग टू जैसा आपको लगे वैसा आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी अगर कंफर्ट की बात करें तो भाई कंफर्ट तो जबरदस्त है, सीट्स की कुशनिंग भी अच्छी खासी मिल रही है, हेडरूम स्पेस की तो क्या ही बात करनी, सब चीज ओके है। और यहाँ पे बात करेंगे तो दो टाइप सी के पोर्ट्स मिल जाएंगे, फोन रखने के लिए प्लेस भी मिल जाएगा। अब चलते हैं भाई थर्ड रो में, वो कैसा देखने के लिए मिलता है। और यहीं से चल देते हैं यार, कहाँ बाहर जाएं। और ये देखिए भाई थर्ड रो में अब मैं आ चुका हूँ। और ये देखिए सीट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट करी थी, तो देखिए फिर भी स्पेस नी रूम स्पेस भी है, लेग रूम स्पेस भी मिल जा रहा है। वैसे तो मोस्टली पीछे बच्चे ही बैठते हैं, लेकिन जगह अच्छी खासी आपको देखने के लिए मिल जा रही है। यहाँ पे से भी हवा आ रही है भाई, ये देखिए। बात करेंगे भाई इसके कंफर्ट की, वो कैसा मिल जा रहा है। कंफर्ट से पहले मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे आपको देखिए कप होल्डर है, प्लेस मिल जा रहा है फोन रखने के लिए, टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा। यहाँ पे भी टाइप सी का पोर्ट मिल जाता है, यहाँ पे भी आपको प्लेस मिल जाता है। कंफर्ट की बात करूँ तो भाई ये देख लो मैं कितने आराम से बैठा हूँ। मोस्टली जब भी जो सिक्स सीटर कार होती है, सेवन सीटर कार होती है, वहाँ पे एक मेरी हाइट का बंदा आराम से बैठ नहीं पाता है, वो अनकंफर्टेबल फील करता है क्योंकि उसको कंफर्टेबली सिटिंग पोजीशन नहीं मिल पाता है, सीट्स की चौड़ाई उतनी नहीं मिल पाती है और रिक्लाइनिंग एंगल भी आपको नहीं मिल पाता है। यहाँ पे आपको रिक्लाइनिंग एंगल भी मिल जाता है अच्छा खासा, और इसे आप और भी रिक्लाइन कर सकते हैं। बाकी हाँ, अंडर थाई सपोर्ट में आपको कमी जरूर लगेगी, लेकिन अगर बच्चे बैठेंगे उनके लिए तो बहुत कंफर्टेबल है, बट अगर मैं भी बैठूंगा तो मुझे भी इतना अनकंफर्टेबल फील नहीं होता है यहाँ पे। तो भाई ये तो था कुछ इसका थर्ड रो का। अब चलते हैं इसके इंजन वे में, देख लेते हैं इंजन में क्या क्या चीजें आपको देखने के लिए मिलती हैं। और हाँ, एक और चीज मैं आपको दिखा दूं भाई, अगर आपको इसका यहाँ से ही नहीं आना है, आपको सीट फोल्ड करके आना है, तो भाई यहाँ पे आपको मिलता है टम्बल फोल्ड। ये देखिए कुछ इस तरीके से सीट पूरी फोल्ड हो जाती है और आप उठ के आराम से जा सकते हैं। और बाकी ये देखिए इसे फिर से मैं ऐसे ही खड़ा कर देता हूँ। चलिए चलते हैं बाहर की साइड। थोड़ी सी हैवीनेस तो फील हो रही है यार भाई। तो दोस्तों अब मैं आ चुका हूँ इसके इंजन कंपार्टमेंट में। अगर इंजन की बात करूंगा तो यहाँ पे आपको भाई पंद्रह सौ सी सी का four cylinder smart stream petrol में नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन देखने के लिए मिल जाता है, जिसकी पावर आपको एक सौ तेरह बी एच पी की मिलती है, टॉर्क आपको एक सौ चौवालीस न्यूटन मीटर का देखने के लिए मिलता है। माइलेज की अगर बात करें तो भाई सिक्सटीन के एम पी एल का माइलेज ये आपको ऑन हाईवेज दे देगी और लोकल में आप चलेंगे तो दस से बारह का माइलेज आपको देती है। बाकी डिपेंड आपकी ड्राइविंग कंडीशन, आप किस तरीके से गाड़ी चलाते हैं। नीचे से इंजन प्रोटेक्टर शीट वगैरह भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, इंसुलेशन का वर्क भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। अगर बात करेंगे ब्रेकिंग्स में तो भाई A B S, E B D, brake assist जैसे फीचर्स हैं। ट्रैक्शन में traction control, hill hold control, E S P, hill descent control जैसे फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं। इंजन की वारंटी की बात करेंगे तो भाई तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर यहाँ पे कंपनी आपको प्रोवाइड कराती है, बाकी जिसे आप एक्सटेंड भी करा सकते हैं। तो भाई ये तो था कुछ इसका इंजन। अब कर लेते हैं फाइनल वॉक अराउंड। तो दोस्तों हमने बात करी यहाँ पे इस Kia Carens Prestige optional variant के बारे में जो हमारे सामने खड़ा हुआ है। गाड़ी में फीचर्स तो खैर आपको जबरदस्त मिल जाते हैं। सेफ्टी से रिलेटेड कहें तो भाई आपको यहाँ पे हिल डिसेंट कंट्रोल भी मिल रहा है, हिल होल्ड कंट्रोल भी मिल रहा है, फ्रंट में भी पार्किंग सेंसर्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, सिक्स सीटर ऑप्शन है, स्पेस आपको काफी अच्छा खासा देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों ये गाड़ी आपको कैसी लगती है प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, अगर आप चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको ऐसे बेहतरीन अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए चलते हैं दोस्तों, फिर मिलते हैं आपसे कोई नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।